सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
aayakar ganana praptra 2023-24 इस प्रकार भरें अपने मोबाइल से आयकर की न्यू टैक्स स्लैब के अनुसार। जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों आयकर की न्यू टैक्स स्लैब के अनुसार आयकर गणना प्रपत्र हम अब अपने मोबाइल में भर सकते हैं। किस प्रकार भरेंगे आज के इस वीडियो में जानेंगे। आप अपने मोबाइल से अगर आपके पास डेस्कटॉप वर्जन नहीं है और आयकर को कैलकुलेट करना चाहते हैं नई स्लैब के अनुसार, तो आप अपने मोबाइल से ही ये सब कुछ कर सकते हैं। कैसे करेंगे आज के इस वीडियो में जानेंगे। आयकर की गणना करने से पूर्व या आयकर गणना प्रपत्र 2023-24 भरने से पूर्व नई स्लैब की हमें जानकारी होना आवश्यक है। तो इसके लिए दोस्तों पहले हम बात करेंगे नई स्लैब के अनुसार आपका कितना टैक्स बनेगा, कितना नहीं बनेगा। तो और अगर इसमें किसी प्रकार की कोई कंफ्यूजन है तो वो आप किस प्रकार दूर करेंगे। तो यहाँ पे बात की जा रही है ढाई लाख रुपए तक अगर आपकी आय है इंडिविजुअल रूप से और साठ साल से अगर आप कम है तो कोई टैक्स नहीं बनेगा। सीनियर सिटीजन है तो भी कोई टैक्स नहीं है। सुपर सीनियर सिटीजन है यानी अस्सी सालों से वो है तो भी नील रहेगा। इसके साथ दो लाख पचास हज़ार एक से लगा के तीन लाख रुपए तक इंडिविजुअली पाँच परसेंट टैक्स था। अब अस्सी परसेंट, अब इसमें सीनियर सिटीजन के लिए, सुपर सीनियर सिटीजन के लिए भी कोई टैक्स नहीं है। ये जो आप आय का सारणी देख रहे हैं, अगर आप डिडक्शन को क्लेम करना चाहते हैं, छूट लेना चाहते हैं, इसके लिए है। अगर आप किसी भी तरह की छूट नहीं लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी ये स्लैब रहेगी। तो अब हम बात करते हैं, हमें अगर छूट चाहिए किसी भी तरह की तो उसके लिए तो तीन लाख से पाँच लाख रुपए तक पाँच परसेंट, पाँच परसेंट और नील रहेगा। पाँच लाख एक से लगा के दस लाख रुपए तक बीस परसेंट, बीस परसेंट और बीस परसेंट रहेगा। इसी प्रकार दस लाख एक से ऊपर जितनी भी आपकी आय है तो उसके ऊपर तीस परसेंट आपको टैक्स देना होगा। अगर आप किसी भी तरह की कोई छूट नहीं लेना चाहते हैं, not claiming deduction exemption, तो आप तीन लाख रुपए तक आपको कोई टैक्स नहीं देना है। न्यू स्लैब के अनुसार तीन लाख से छः लाख तक अगर आपकी आय है तो पाँच परसेंट, जिसमें भी tax rebate under section eighty seven A के तहत है, और छः लाख एक रुपये से नौ लाख रुपए तक दस लाख दस प्रतिशत तक आपको टैक्स देना पड़ेगा। नौ लाख एक रुपये तक से बारह लाख तक पंद्रह परसेंट टैक्स है और बारह लाख एक रुपये से पंद्रह लाख रुपए तक बीस परसेंट टैक्स है। उसके बाद है वो तीस प्रतिशत टैक्स देना होगा। टैक्स स्लैब जाने के बाद अगर आपको अब अपना आयकर गणना प्रपत्र भरना है और ये जानना है कि आपको न्यू टैक्स रिजाइम लेनी चाहिए या ओल्ड लेनी चाहिए, तो इसके लिए आयकर गणना प्रपत्र आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है जो मोबाइल के माध्यम से होगा, और ये आपको कहाँ से डाउनलोड करना है उसके बारे में भी आपको बताया जा रहा है। इसके लिए दोस्तों आपके मोबाइल में आपको डब्ल्यू पी एस ऑफिस है वो आवश्यक है, क्योंकि एक्सेल फाइल खोलने के लिए डब्ल्यू पी एस ऑफिस आवश्यक होता है, वो डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के लिए आपके पास प्ले स्टोर मौजूद है, प्ले स्टोर में जाइए, डब्ल्यू पी एस ऑफिस लिखिए और इसको डाउनलोड अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए।
ये डाउनलोड करने के बाद अब बारी आती है एक्सेल फॉर्मेट डाउनलोड करने की। तो जो एक्सेल फॉर्मेट है आयकर गणना प्रपत्र आप मोबाइल से भी भर सकते हैं, साथ ही अगर आपके पास पीसी या डेस्कटॉप मौजूद है तो उसके माध्यम से भी भर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा गूगल क्रोम में, यहाँ जाकर टाइप कर दीजिए राष्ट्रीय शिक्षक संघ, राजस्थान शिक्षक संघ राष्ट्रीय की वेबसाइट है, जहां से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। आयकर गणना प्रपत्र जो डाउनलोड आपको करने हैं वो यहां पे आपको मिलेंगे। ये देखिए 2023-24 के लिए आयकर गणना प्रपत्र है, एम एस एक्सेल फॉर्मेट में है। आपको सबसे पहले एक नंबर पे दिया जाएगा आयकर गणना प्रपत्र फॉर पीसी, यानी आपके पास मौजूद है कंप्यूटर तो उसके लिए वित्तीय वर्ष में 2023-24 के लिए 5/12/2023 को ही डाला गया है। दूसरा है आयकर गणना प्रपत्र, ये भी 5/12/2023 को ही डाला गया है। ये दोनों पीसी के लिए है। अगर आप आपके पास पीसी मौजूद है यानी कंप्यूटर मौजूद है, पर्सनल कंप्यूटर है, लैपटॉप है, तो आप ये दोनों में से किसी को एक को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपके पास ये दोनों यानी कंप्यूटर मौजूद नहीं है, आप मोबाइल के माध्यम से करना चाहते हैं तो नीचे देखिए 3 नंबर आयकर गणना प्रपत्र फॉर मोबाइल लिखा है, इसको आप क्लिक कर दीजिए। जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, करने पर आपके सामने देखिए डाउनलोड अगेन, क्योंकि दोस्तों मैंने पहले से डाउनलोड कर रखी है इसलिए डाउनलोड अगेन आ जाएगा, नहीं तो हमारे डाउनलोड हो जाएगी। इसके साथ साथ ही खाली आयकर गणना प्रपत्र चाहते हैं तो भी यहाँ खाली आयकर गणना प्रपत्र। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको लेकर आ गया हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, जहाँ पे हमारा ये आयकर गणना प्रपत्र ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये, और इसको कैसे यूज़ करना है तो ऊपर की तरफ how to use लिखा आ रहा है, जिसमें आपको आयकर के जो गणना प्रपत्र यूज़ करने से संबंधित जो निर्देश है वो मिल जाते हैं। उसके बाद मास्टर के अंतर्गत आपको जो कार्यालय का नाम है, प्रिंसिपल का नेम है, पेन नंबर है, एसआई नंबर आपको जो डालने हैं वो है, जी ए पचपन आपका मिल जाता है। इसके बाद अदर डिडक्शन के अंतर्गत आपका जो कटौती आपकी करनी है वो मिल जाती है। न्यू टैक्स रिजाइम के अनुसार आपको कितना टैक्स देना होगा उसकी गणना भी यहाँ पे आपको मिल जाती है। इसको सही तरीके से जानने के लिए मैं मोबाइल इसको अच्छी तरह से जानने के लिए, देखने के लिए दोस्तों मोबाइल को आप लैंडस्केप कर लीजिए यानी आड़ा कर दीजिए, तो आपको ये अच्छी तरह से है वो दिखाई देना शुरू कर देगा। तो वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए आयकर गणना प्रपत्र आपको जो भरना है उसके निर्देश ऊपर की ओर देखिए, यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट मिलते हैं, how to use master, G A पचपन, अदर डिडक्शन, टैक्स न्यू और ओल्ड टैक्स। वीडियो में आगे बढ़ने से पूर्व दोस्तों ये एक्सेल सीट जिन्होंने क्रिएट की है, जो सीपी कुर्मी नाम है, उनको धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने जब सभी राज्य कर्मियों के लिए ये एक्सेल सीट बनाई है। ये जो वीडियो जारी किया जा रहा है वो किसी भी तरह का प्रमोट के लिए नहीं जारी किया जा रहा है, ये आपकी हेल्प के लिए है। आप चाहे तो किसी और की जो एक्सेल सीट तैयार की गई है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं अदर वेबसाइट से। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्प के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। एक बार पुनः सीपी कुर्मी जी को धन्यवाद जिन्होंने ये एक्सेल सीट तैयार की है, मुझे अच्छी लगी इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया।
अब दोस्तों ले चलता हूँ आपको ये गणना प्रपत्र के how to use में। जहाँ आपको सबसे पहले यूज़ से पहले देखनी है कि कितने कार्मिकों की बनानी है। आपको जितने कार्मिकों की आयकर गणना करनी है तो उतनी बार सेव कर लीजिए उनके नाम से। अब उसके बाद ये जो निर्देश हैं वो आप सारे पढ़ लीजिए। यहाँ पे वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं निर्देश पढ़ के आपको नहीं दिखा सकता। अब हम चलते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ। दोस्तों ये मैं पूरा मोबाइल में ही चल रहा है। मास्टर जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम चलते हैं। तो इसको जब हम खोलेंगे मास्टर को तो यहाँ पे देखिए ये how to use, तो ये मास्टर खुल जाता है, जहाँ हमें अपने जो डाटा है पर्सनल डाटा वो सारे यहाँ पे डालने हैं। जैसे कार्यालय का नाम है, कार्यालय के टेन नंबर है, कार्मिक का नाम है, पे लेवल क्या है, कार्मिक का पैन नंबर है, एसआई नंबर है, राज्य बीमा की कटौती उनकी कितनी हो रही है, मार्च 2023 का मूल वेतन कितना था, क्या आप एनपीएस एम्प्लॉय है, यस या नो। अभी हम राजस्थान की बात करें तो एनपीएस अभी नहीं है, हमारे ओपीएस लागू की जा चुकी है। क्या वित्तीय वर्ष 2023-24 में समर्पित वेतन लिया है, LIC premium deduction from salary यानी सैलरी से जो एलआईसी की कटौती की जा रही है वो आपको डालनी है। क्या आपको पीडी हेड से वेतन मिलता है, यस या नो। क्या आप वरिष्ठ नागरिक यानी 60 से 80 आयु वर्ग में आते हैं, यस या नो सेलेक्ट कीजिए। इस तरफ की बात करें तो यहाँ पे देखिए डीडीओ का नाम है, कार्मिक का पद है, सेवा संवर्ग बैंक खाता, GPF number, mobile number, HRA, ये सारे आपको यहाँ से सेलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो किस प्रकार करने हैं तो मैं आपको यहाँ पे करके दिखा देता हूँ। जैसे किसी भी नाम में आपको क्लिक कर देना है तो यहाँ पे देखिए एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। एडिट के ऑप्शन में क्लिक करने पर आपके सामने कीबोर्ड ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आप जो भी टाइप करना चाहते हैं, जो भी आपका नाम है वो टाइप कर दीजिए। टाइप करने के बाद आपको नीचे देखिए ऊपर की ओर एक ग्रीन कलर से नाम नज़र आ जाएगा, राइट का निशान, ये देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर से, तो इसको आप क्लिक कर दीजिए, ये है वो आगे चढ़ जाएगा। जैसे देखिए मैंने Royal Teacher लिखा तो Royal Teacher आ गया। जो भी मैं यहाँ से सेलेक्ट करना चाहूँगा, जैसे पे लेवल है तो पे लेवल यहाँ से मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, तो यहाँ से पे लेवल सेलेक्ट हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे कार्मिक का पद है, सेवा संवर्ग है, जो भी है वो आपको यहाँ से जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे खुलता नज़र आ जाएगा। जहाँ कहीं आपको टाइप करना होगा तो वहाँ पे आपको कीबोर्ड भी नज़र आ जाएगा अपने मोबाइल का। अब हमने इस मास्टर को यूज़ कर लिया है, अपनी सारी डिटेल डाल दी है, तो ऊपर की ओर हमें जी ए पचपन के लिए भी ऑप्शन मिलेगा। तो जी ए पचपन के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए जी ए पचपन खुल जाएगा। तो यहाँ आपको सारी डिटेल अपनी चेक कर लेनी है, ऊपर की ओर सारी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे देखिए मार्च 2023 से फरवरी 2024 तक का वेतन जो आपको दिया जाएगा फरवरी 24 तक, उसकी सारी डिटेल आ जाएगी। आपको डीए कितना मिला है, एचआरए कितना मिला है, ग्रॉस सैलरी आपकी कितनी है, जीपीएफ की कटौती कितनी हो रही है, एसआई की कितनी हो रही है, आरजीएचएस है, एलआईसी कितनी कटौती हो रही है, ग्रुप इंश्योरेंस की कितनी कटौती है, उसके बाद इनकम टैक्स की कितनी कटौती हो रही है, वो सारे आपको यहाँ पे नज़र आ जाएँगे। अगर आपकी ये कटौती है नज़र आ जाएँगे, अन्यथा ये नहीं आएँगे। अगर आपकी इस कटौती में से कोई भिन्नता है तो आप इसको क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। ये एक डेमो के रूप में आपको दर्शाया गया है। उसके बाद टोटल डिडक्शन कितना हो रहा है वो दिखेगा और नेट पेमेंट आपको कितना मिल रहा है वो सारी डिटेल आपको दिख जाएगी। जैसे मैं आपको बता देता हूँ आगे की डिटेल में, जैसे मास्टर के अंतर्गत हम गए और यहाँ पे हमने मार्च 2023 का वेतन चेंज करना है तो क्लिक कीजिए और एडिट कर दीजिए। जितना मार्च 2023 का वेतन है वो डाल दीजिए तो ऑटोमेटिक ही वहाँ से कट होके जो जी ए पचपन खुलेगा उस हिसाब से ही खुलेगा। फिर भी आपको लगता है कि कोई चेंजेज है तो क्लिक करके आप उसको एडिट कर सकते हैं। नीचे की ओर जो डिटेल है वो आप अपनी अच्छी तरह से जांच लीजिए, जिसमें आपको मोस्ट रूप से ये डिटेलें हैं वो चेक करनी है। ये देखिए नीचे जो भी डिटेल है वो सारी चेक कर लीजिए। उसके बाद अगला कॉलम आता है अदर डिडक्शन तक का। तो दोस्तों अदर डिडक्शन के अंतर्गत हम जाएंगे तो अदर डिडक्शन में जो हमें छूट लेनी है, मकान किराया भत्ते की है, मनोरंजन भत्ता है, व्यवसाय है, गृह कर है, गृह कर गृह ऋण की किस्त जो मूलधन है वो आपको दर्शाना होगा यहाँ पे पाँच और छः में। उसके बाद जीवन बीमा प्रीमियम या एल आई सी जो वेतन से नहीं काटी गई, अगर आपने कोई कटवाई है जो वेतन से नहीं है वो यहाँ दर्ज कीजिए। पी एल I यहाँ दर्ज करनी है, ट्यूशन फीस लगाना चाहते हैं, यानी जो भी आपकी अदर डिडक्शन है वो सारी यहाँ पे आप डाल दीजिए। अगर आप सुकन्या समृद्धि योजना आपके अंतर्गत है, पीपीएफ आपका अकाउंट है, तो ये सारी डिटेलें आपको यहाँ पे दर्ज करनी होगी। दर्ज करने के लिए सिंपल सा दोस्तों मैंने आपको बताया है, आपको सिर्फ और सिर्फ क्लिक कर देना है तो आपका जो मोबाइल का कीबोर्ड है वो ऑन हो जाएगा। उसके अलावा स्टैंडर्ड डिडक्शन है पचास हज़ार की, वो आपको यहाँ दिखाई दिखाई देगी। बचत खाते की जो सेविंग अकाउंट की जमा राशि पर ब्याज है वो आपको यहाँ नज़र आ जाएगा। अगर नहीं आ रहा है, आप इसको दिखाना चाहते हैं तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा अस्सी सी, अस्सी जी और अस्सी डी के अंतर्गत जो भी कटौतियाँ हैं आपकी वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो एक साइड में आपको कटौती दर्शानी है, दूसरी साइड में आपको जो छूट लेनी है वो दर्शानी है। उसके बाद यहाँ पे आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम और न्यू टैक्स रिजाइम के अंतर्गत कितना फ़ायदा हो रहा है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे देगा। सारी डिटेल जो आप फिल कर रहे हैं वो जी ए पचपन पास में रख के आप अच्छी तरह से जांच करने के बाद ही फिल करें। अब अगर हमने जी ए पचपन देख लिया है, अपना जी ए पचपन सही है, अदर डिडक्शन के जो कटौतियाँ हो रही है हमारी वो भी हमने दिखा दी है, तो हम चलते हैं टैक्स के अंतर्गत कि हमारा कितना टैक्स बनेगा। तो ये हमारा न्यू टैक्स पहले आएगा, तो न्यू टैक्स के अंतर्गत हमें पचास हज़ार का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, अदर कुछ नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए कितना टैक्स बन रहा है। फिर उसके बाद हम ओल्ड टैक्स में जाएंगे तो ओल्ड टैक्स भी देख सकते हैं कितना टैक्स बन रहा है। आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो ओल्ड टैक्स के अंतर्गत जो ये बारह तेरह पंद्रह तरह की जो कटौतियां हैं वो आपके शो करेगी, जबकि न्यू टैक्स स्लैब में ये कटौतियां शो नहीं करेगी। तो ये अंतर है और नई टैक्स स्लैब आप सभी जानते हैं, तो आपके लिए जो फ़ायदेमंद है वो आप लीजिए।
ये जो आयकर गणना प्रपत्र बनाया गया है पूर्ण सावधानी से बनाया गया है। इसमें किसी भी प्रकार की अगर कोई भिन्नता है तो आयकर नियम को ही आप ध्यान में रखें और आयकर विभाग के नियम ही अंतिम और मान्य होंगे। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्प के लिए है। बात करते हैं अब इसके प्रिंट की, या फिर अगर प्रिंट नहीं लेना चाहते पीडीएफ आप बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा वो भी आपको बता देते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको नीचे की ओर देखिए कि ये टूल का ऑप्शन नज़र आएगा। ये देखिए ये टूल एक ऑप्शन है, इसको आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे देखिए सेव एज और एक्सपोर्ट टू पीडीएफ लिखा आ रहा है और नीचे की ओर जाएंगे तो आपको एक प्रिंट ऑप्शन भी मिलेगा। ये देखिए प्रिंट का ऑप्शन, तो हम इसके ऊपर प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें प्रिंट शीट पूछेगा कि जी ए पचपन प्रिंट करना है और अदर कोई करना है। पेज सेटअप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे देखिए प्रिंट कर रहे हैं। तो ये प्रिंट करेंगे तो हमारे सामने सिस्टम प्रिंट सर्विस पूछा जाएगा। तो यहाँ पे सेव एज पीडीएफ में कर लेता हूँ। तो ये देखिए जी ए पचपन जो हमारा है वो पीडीएफ के रूप में हमारे सामने आ जाएगा। इसी तरह अगर दूसरा हम लेना चाहते हैं, जैसे न्यू टैक्स रिजाइम लेना चाहते हैं, उसको प्रिंट करना चाहते हैं, तो प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये पीडीएफ बनके हमारी तैयार हो जाएगी। तो हम इसको पीडीएफ के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, प्रिंट भी ले सकते हैं। तो धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एजुकेशन।